अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my YouTube channel Ashiya art gallery में आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ ये कमल के फूल वाली तोरण, जिसका आप बहुत ही खूबसूरत साइड तोरण भी बना सकते हैं, तोरण भी बना सकते हैं, gate parda भी बना सकते हैं। आप जो भी चाहें वो भी वो इसका यूज कर सकते हैं उस चीज़ में। तो यहाँ पे देखिए मैंने थ्री कलर का यूज किया हुआ है, green, Red और येलो कलर का यूज किया हुआ है toran patti में। तो ये कुछ इस तरह से toran patti आएगा। मैंने कुछ थोड़ा सा आप लोगों के लिए बनाया हुआ है, देखिए। और ये जो हमारी बाकी है तो इसमें मैं बनाऊंगी। और देखिए यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ इसको, इसके उल्टे उल्टी तरफ से भी मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। देखिए ये ये उल्टी तरफ की है और ये सीधी तरफ की है। तो बहुत ही फिनिशिंग से हमने ये बनाया हुआ है, आप भी बना सकते हैं मेरे तरीके से, मेरे मेरे बत, बताए हुए तरीके से आप लोग बना सकते हैं डिज़ाइन। अगर ये डिज़ाइन आप लोगों को पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे क्या होगा कि आपको मेरा न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन जल्दी मिल जाएगा, जिससे आप मेरा वीडियो सबसे पहले देख सकते हैं। और अगर आप लोग कोई डिज़ाइन मुझसे बनवाना चाहते हैं, जो डिज़ाइन आप लोगों को नहीं आ रहा है, नहीं समझ में आ रहा है कि हम ये कैसे बनाएं, इसका नीचे का डिज़ाइन या किसी भी तरह का आप डिज़ाइन बनाना चाहते हैं, क्रोशिए का हो, चादर का हो, जो भी हो, अगर आप लोग वो बनवाना चाहते हैं, झूमर या फिर होम डेकोरेशन का कोई भी चीज़ हो, तो आप लोग मेरे WhatsApp number पे मुझे शेयर कर सकते हैं। मैं उसे ज़रूर बना के अपलोड करने की कोशिश करूँगी और आप लोगों की मांग ज़रूर पूरी करूँगी। आप लोग कैसा वीडियो देखना मेरे चैनल पे पसंद करते हैं ये भी आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। तो यहाँ से चलिए हम लोग बनाना स्टार्ट करते हैं ये डिज़ाइन कमल वाली। तो सबसे पहले देखिए क्या करेंगे, हमने बताया आपको तीन कलर का यहाँ पे हमने यूज किया हुआ है। तो रेड कलर का यूज हम अभी नहीं करेंगे, सबसे पहले हम, हम green कलर का यूज करेंगे। तो यहाँ पे देखिए क्या कर रही हूँ मैं, सबसे पहले हम तो मैं आप लोगों को ये भी बता दूं कि मेरे ऊन का जो क्वालिटी है ये भी बता दूं मैं कि ये मेरा किस आ, किस तरह का ऊन है, ये क्वालिटी किसका है। तो ये लोकल में मिलता है और इसे आप थोड़ा सा मोटा वाला ऊन कहेंगे। ये इसे हम 2 ply भी नहीं कह सकते हैं और इसे हम 4 ply भी नहीं कह सकते हैं, क्योंकि इसमें 4 ply ही है पर बहुत ही पतला है। जिसे ये मोटे वाले ऊन से भी पतला है और पतले वाले ऊन से ये मोटा है। तो इसका लोकल में तो चिरुआ वाला ऊन कहा जाता है। आप लोग शायद आप लोग को यहाँ मिल जाए, अवेलेबल हो तो इसे बनाएंगे तो ये डिज़ाइन बहुत ही खूबसूरती से उभरेगा। मोटे वाले ऊन का ही प्रयोग करें। तो यहाँ से देखिए हम लोग बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और हम यहाँ से देखिए एक धागा में गांठ लगाएंगे और एक चेन बनाएंगे, फिर दो, फिर तीन और एक चार, पाँच। यहाँ पे देखिए हमने पांच चेन बनाया। अब जो हमने स्टार्टिंग में चेन बनाया हुआ था शुरुआत में, वहाँ पे डाल के इस तरीके से हम चेन को स्लिप स्टिच की मदद से बंद कर देंगे। देखिए ऐसे करके हम बंद कर देंगे। अब देखिए क्या करेंगे, हम इस गोले में डाल के इस तरीके से बनाएंगे सिंगल क्रोशिया। देखिए बिना फंदा लिए हुए हम क्रोशिया जो बनाते हैं, दो फंदे को हम एक ही साथ निकालते हैं तो इसे हम सिंगल क्रोशिया कहते हैं। तो यहाँ पे हमने सिंगल क्रोशिया दो बनाया, फिर एक तीन और चार, पाँच, छः, सात, आठ। देखिए हमने एक तरफ में आठ बनाया, फिर आठ सिंगल क्रोशिया और बनाएंगे तो ये नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह और एक ये यहाँ लास्ट तक आता है सोलह। तो हमने यहाँ पे टोटल बनाया सोलह सिंगल क्रोशिया। अब जहाँ से हमने ये सिंगल क्रोशिया बनाना स्टार्ट किया था वहाँ पे लाके इस तरह से स्लिप स्टिच करके हम अपने फंदे को बंद कर देते हैं और इतना लंबा फंदा हम खींचते हैं। देखिए जैसे मैं वीडियो में बता रही हूँ आप लोगों को, इतना लंबा फंदा खींचेंगे और क्रोशिया में ऊन लेंगे। इसके बाद से जो हमने ये बनाया हुआ था सिंगल क्रोशिया के ऊपर ये, तो इसमें से हम करके इस तरह से एक फंदा निकालेंगे तो इसे एक और उसके बगल में फिर से निकालेंगे फंदा तो दो, फिर उसके बगल में निकालेंगे फंदा सेम इसी तरह से तो तीन और चार, पाँच, छः, सात और एक हम बनाते हैं यहाँ पे बीच से। ये निकल गया हम लोगों का आठ। तो आठ फंदा ये टोटल हम लोगों का हुआ है। अब देखिए क्या करते हैं, इसको दो दो करके हम इस तरीके से बंद करेंगे। देखिए यहाँ पे दो दो फंदा करके हम बंद करेंगे इस तरीके से। देखिए इस तरीके से हमने दो दो फंदा बंद किया। अब ये लास्ट का हमारा दो बचा हुआ है तो इसको भी हम इसी तरीके से बंद कर लेते हैं। देखिए इस तरह का, तो एक साइड की ये पत्ती की डिज़ाइन आई है इस तरह से, और फिर ये जो बाकी आधा है आठ, यानी कि आठ फंदा, इसको भी हम इसी तरह से बनाएंगे। देखिए एक फंदा, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, और ये लास्ट का यहाँ से हम फंदा निकालेंगे तो ये हो गया आठ। यहाँ पे देखिए आठ फंदा हुआ। अब क्या करेंगे हम, फिर सेम प्रोसेस से दो दो करके हम निकालेंगे इसको और बंद करते जाएंगे इस तरीके से। देखिए दो दो फंदा हम करके बंद करते जाएंगे।
तो आई होप फ्रेंड्स कि आप लोगों को मेरा तरीका बताने का पसंद आ रहा होगा। अगर नहीं पसंद आ रहा है तो मुझे बताएं, अगर बताने में कोई गड़बड़ी हो रही है तो भी मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं उसको ठीक करने की कोशिश करूँगी आगे से। यहाँ पे देखिए अभी तीन फंदा बचा हुआ है, तो हम हमें क्या करने हैं, इन तीनों फंदों को एक ही साथ उतारने हैं। देखिए इस तरह से, देखिए इस तरीके से करके हमने तीनों फंदों को उतार देने हैं। अब ये जो हम लास्ट का है इसको हम एक बार और बंद कर देते हैं। तो ये देखिए कितनी खूबसूरत पत्ती बन के तैयार हो चुकी है। अब हम यहाँ पे लगाएंगे येलो कलर का ऊन। तो इस फंदे को हम ऐसे ही रहने देंगे और ग्रीन कलर का धागा हम नीचे की तरफ मोड़ेंगे और येलो वाला जो है इसको हम इस तरीके से यहाँ पे फंदे में निकालेंगे और ग्रीन वाले को टाइट कर लेंगे। देखिए खींच के टाइट करेंगे और ये वाला जो है इसको हम एक चेन बना के यहाँ पे टाइट कर लेते हैं। अभी चेन बन चुका है तो नीचे वाला फंदा भी हम टाइट कर लेते हैं खींच के और ग्रीन वाला भी। अब इसको क्या करते हैं, ये जो येलो वाला है इसको हम अपनी उंगलियों में फंसाते हैं इस तरह से। देखिए हमने इस तरह से फंसाया, आप लोग देख सकते हैं। अब बहुत ही आसानी से और हल्के हाथों से हम इस तरह से गोल करते हुए जाएंगे राउंड शेप में। तो यहाँ पे हमने दो शेप लगाया हुआ है। अब ये तीसरा, ये चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह और ये लास्ट का पंद्रह। अगर आप चाहें तो इससे ज़्यादा भी रख सकते हैं, लेकिन ये इतने में ही अच्छा लगेगा। तो देखिए अब हम क्या करेंगे, इसको उंगलियों से निकाल लेंगे इस तरह से और हम क्रोशिए को बीच में डालेंगे। देखिए इस तरह से, और जो फंदा है हम इसे लेके इस तरीके से अंदर से लेते हुए ऊपर की तरफ बंद कर देंगे और यहाँ पे सिंगल क्रोशिया हम बनाएंगे इस तरह से। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ और ये दस। दस सिंगल क्रोशिया हो गया है। अब हम क्या करेंगे, अपना धागा यहीं छोड़ेंगे और नीचे की तरफ से लेते हुए आएंगे। देखिए यहाँ हमने छोड़ा और इसको हम नीचे से घुमाते हुए इस तरह से ये जो फंदा है इसको हम नीचे से घुमाते हुए आएंगे और ग्रीन वाले ऊन को टाइट कर देंगे। तो ये हमारी ग्रीन वाली जो ऊन है ये ऊपर की तरफ आ जाएगी। अब देखिए क्या करते हैं, फिर यहाँ से हम दस सिंगल क्रोशिया और बनाएंगे। देखिए इस तरह से, और ऊन को हम नीचे से इसी में फंसाते हुए जाएंगे। तो एक, फिर दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ और ये दस। दस हो गया। दस सिंगल क्रोशिया इस साइड से भी बनाने के बाद से जहाँ से हमने बनाना स्टार्ट किया था वहाँ पे लाके इस तरह से स्लिप स्टिच करके हम इसको फंदे को भी बंद कर देंगे। अब देखिए हमारा ग्रीन वाला जो ऊन है ये ऊपर की तरफ आ गया है, तो इसको हम ऐसे ही रहने देंगे। अब फिर क्या करते हैं, देखिए इस तरह से क्रोशिए में फंदे लेंगे और अंदर ले जाते हुए एक फंदा खींचेंगे और तीनों को हम एक ही साथ उतारेंगे। तो इसको हम कहते हैं हाफ डबल क्रोशिया। देखिए इस तरह से उतारेंगे और फिर हम फंदा लेंगे क्रोशिया में और तीनों को एक साथ ही उतार देंगे। तो दो हाफ डबल क्रोशिया हमने यहाँ पे बनाया। फिर तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस।
ग्यारह और ये बारह। तो हमने हाफ सिंगल क्रोशिया दस बनाया था और हाफ डबल क्रोशिया करके बनाया है, तो हमने एक साइड में बारह बनाया। अब फिर से देखिए क्या करेंगे, अपना ऊन नीचे की तरफ से हम यहाँ से ऊपर की तरफ लाएंगे। देखिए फिर हम बनाएंगे उसी प्रोसेस से डबल क्रोशिया। तो इधर से भी एक डबल क्रोशिया, फिर दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और बारह। बारह इधर से भी कंप्लीट होने के बाद से जहाँ से हमने बनाना स्टार्ट किया था, देखिए यहाँ से वहाँ पे लाके इसको हम इस तरह से बंद कर देंगे फंदे को। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे लाके हमने फंदे को बंद कर दिया। अब ये जो ग्रीन वाला ऊन है नीचे का, इसे हम इस तरह से ये येलो वाले को ऊपर कर देंगे और ग्रीन वाले को नीचे से उठा के इस तरह से फंदे में हम निकालेंगे। देखिए इस तरीके से फंदे में हमने निकाल दिया। अब हम चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। पाँच चेन बनाया और हमने इसे देखिए नीचे के येलो वाले ऊन को हमने खूब टाइट बांध दिया। अब क्या करेंगे, इस तरह से क्रोशिया में धागा लपेटने के फिर एक एक राउंड और लपेटेंगे तो ये दो राउंड हो गया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से देखिए नीचे के फंदे से इस तरीके से हम ग्रीन वाले फंदे को निकालेंगे। देखिए, और दो दो करके बंद करते हुए जाएंगे, दो दो फंदा हम बंद करते हुए जाएंगे इस तरीके से। देखिए तो इसको हम ट्रिपल क्रोशिया बोलते हैं। तो ट्रिपल क्रोशिया की मदद से हमने ये वाला फंदा बंद किया है। अब क्या करेंगे हम, देखिए इस तरह से फिर हम सेम प्रोसेस से एट सिंगल क्रोशिया हम बनाएंगे। तो ये एक सिंगल क्रोशिया और ये दो सिंगल क्रोशिया, तीन, चार, पाँच, छः, सात। और ये आठ। एक तरफ से हमने आठ सिंगल क्रोशिया बनाया। मैं सेम पत्ती आप लोगों को फिर से रिपीट करके दिखा रही हूँ। जैसे जिस प्रोसेस से हमने ये पत्ती बनाया हुआ था उसी प्रोसेस से हम ये भी पत्ती बनाएंगे। मैं आप लोगों को बताने के लिए सेम प्रोसेस फिर से रिपीट कर रही हूँ कर रही हूँ। आप लोग ध्यान से देखें और इस डिज़ाइन को सीखें। बहुत ही आसान है बनाना फ्रेंड्स, बहुत ही आसान तरीके से आप लोग इसे बना सकते हैं। तो अब देखिए फिर से हमने अपना फंदा नीचे से निकाला हुआ है और येले येलो वाले ऊन को हमने इसी में बुन देना है। तो फिर से हम बना रहे हैं, देखिए सिंगल क्रोशिया। तो एक साइड का हमने eight double eight single crochet बुन दिया है। अब एक एक साइड का और बुन रहे हैं तो एक सिंगल क्रोशिया और फिर ये दो सिंगल क्रोशिया, तीन सिंगल क्रोशिया और ये चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। आठ सिंगल क्रोशिया हमने इस साइड पे भी बना दिया है। इसके बाद से जहाँ से हमने बनाना स्टार्ट किया था वहाँ पे हम इस तरीके से लाके उनको इस वाले फंदे को ज्वाइन कर देंगे। अब हम अपना जो लास्ट का फंदा है इस तरह से इसको खींचेंगे, थोड़ा सा लंबा करेंगे और हम यहाँ से बनाना स्टार्ट करेंगे। देखिए इस तरीके से जो चोटी ऊपर की है इसमें हम डालेंगे क्रोशिया को और फंदा खींचेंगे। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। देखिए फ्रेंड, हमने आठ फंदा पूरे क्रोशिया में निकाला हुआ है। अब दो दो करके हम इसे फिर से बंद करेंगे। जैसे हमने पहला वाला बंद किया है उसी तरह से ये भी बंद करेंगे। देखिए इस तरह से एक, देखिए इस तरह से हम दो दो करके फंदा बंद करते हुए जाएंगे।
देखिए इस तरीके से। अब ये लास्ट का दो जो है इसे भी हम बंद कर देते हैं। तो फ्रेंड्स इसी तरह से जैसे हमने पहले बनाया हुआ था इसी तरह से ये वाला भी हमने बनाया है। देखिए। देखिए फ्रेंड, अब ये लास्ट का तीन फंदा बचा हुआ है तो हम इसको एक ही बार में उतार देंगे और फंदे को बंद कर देंगे। तो देखिए जैसे हमने सेम प्रोसेस से ये बनाया हुआ था उसी तरह से हमने ये भी बनाया है। और नीचे का सफाई देखिए कितना अच्छे से है, जैसे हमने ये वाला बनाया था जैसे बताया है सेम प्रोसेस से हमने आप लोगों को बताया है। और एक पत्ती एक फ्लावर सेम प्रोसेस से हम बनाते जाएंगे जैसे हमने आप लोगों को बताया है यहाँ पे। देखिए अब हम फ्लावर बनाना आप लोगों को बताते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हम यहाँ पे बनाना स्टार्ट करेंगे फ्लावर, जो हमारा कमल का फूल होगा। तो यहाँ से हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखिए क्या करते हैं, हमें ये ऊपर वाली चोटी लेनी है जहाँ पे हमने बनाया हुआ था क्रोशिया से। तो इस तरह से आप लेके अंदर की तरफ फंदे को खींच लें, देखिए इस तरह से। और जो हम लोगों का फंदा है इसे सिक्योर करते हुए हमें चेन बनाने हैं। तो हमने सिक्योर करते हुए यहाँ पे दो चेन बनाया, ये तीन चार। तो यहाँ पे हम चार चेन बना ली बनाएंगे सबसे पहले। चार चेन बनाने के बाद से फ्रेंड्स देखिए क्या करेंगे, ऊपर से एक फंदा नीचे की तरफ हम इस तरह से फंदा खींचेंगे और इसी में से स्लिप स्टिच करते हुए हम इसको निकाल लेंगे। देखिए इस तरह से। और फिर से हम फंदा क्रोशिया में लेंगे और नी, उसके नीचे वाले चेन में इस तरीके से फंदा खींच के इसको हम एक ही बार बंद कर देंगे, यानी कि हाफ डबल क्रोशिया। और फिर से देखिए सबसे लास्ट और नीचे वाला जो हम हम लोगों का चेन होगा उसमें हम, उसमें से हम इस तरह से डबल क्रोशिया बनाएंगे। और बनाने के बाद से एक चेन स्किप करते हुए नीचे की तरफ हम दूसरे वाले में इसको स्लिप स्टिच की मदद से ऐसे बंद कर देंगे। फिर से देखिए हम आप लोगों को बताते हैं कि यहाँ पे एक चेन बनाएंगे, फिर ये दो, तीन और ये चार, चार बनाने के बाद से ऊपर की तरफ से हम नीचे वाले में एक चेन की स्किप करते हुए नीचे वाले चेन में हम डाल के क्रोशिए को फंदा निकालेंगे और उसमें हम एक इस तरह से स्लिप स्टिच कर देंगे। फिर फंदे लेंगे क्रोशिए में और उसके नीचे वाले चेन में हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरीके से। चौथे वाले चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे ऐसे करके देखिए फ्रेंड्स। और नीचे की तरफ एक चेन स्किप करते हुए दूसरे वाले चेन में हम इसको अटैच कर देंगे। देखिए तो फ्रेंड्स इस तरह से ये बनेगी, ये पूरी इसी तरह से बनेगी। अगर आप लोग वीडियो ध्यान से देखेंगे तो आप लोगों को बहुत इजीली समझ में आ जाएगा फ्रेंड्स, और आप लोग ये फ्लावर बनाना सीख पाएंगे बहुत ही आसानी से। अब लास्ट तक देखिए फ्रेंड्स क्या करेंगे, जो जहाँ से हमने बनाना स्टार्ट किया था वहाँ पे लाके इस तरीके से हम बंद करेंगे। और देखिए यहाँ से हम इसको बंद कर देते हैं। फिर हम चेन बनाते हैं। देखिए इस तरह का, एक, दो, तीन, चार और पाँच। देखिए फ्रेंड्स, हमने पहले वाले में चार चेन बनाया था और ये दूसरे वाले पत्ती में पाँच चेन बनाया है फ्रेंड्स। तो अब देखिए फ्रेंड्स, पूरी पंखुड़ी हमारी बन चुकी है। अब ये लास्ट की जो पंखुड़ी है, हम इसे यहाँ पे जो पहले पंखुड़ी में हमने जहाँ से बनाना स्टार्ट किया था, इसमें लाके हम इस तरीके से देखिए यहाँ पे बंद करेंगे सेम सेम तरीके से। और पीछे से जो हमने चेन छोड़ा हुआ था यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, पंखुड़ी के बीच में, तो वहाँ पे लाके हम इस तरीके से अटैच करेंगे और यहाँ से चेन बनाना स्टार्ट करेंगे। पहले वाली छोटी पंखुड़ी में हमने चार चेन बनाया था और ये बड़ी पंखुड़ी में हम पांच चेन बनाएंगे। तो देखिए दो, तीन, चार, पाँच, पाँच चेन बन चुके हैं। अब ऊपर से एक चेन स्किप करते हुए हम देखिए सेकेंड वाले में इस तरीके से फंदा डाल के और स्लिप स्टिच करके हम यहाँ से निकालेंगे। और सेकेंड वाले चेन में देख, थर्ड वाले चेन में देखिए हम क्या करेंगे, इस तरीके से हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। और फोर्थ वाला जो चेन होगा हम लोगों का, उसमें हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। और जो सबसे लास्ट का फाइव वाला चेन होगा वहाँ पे भी हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो यहाँ पे हमारा एक चेन बढ़ा हुआ है तो हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब इसके बाद से जो अगले वाली पंखुड़ी के नीचे बीच में हमने एक चेन स्किप किया था, उसमें डाल के इस तरीके से देखिए हम स्लिप स्टिच कर देंगे। और फिर सेम प्रोसेस से हम चेन बनाते हुए जाएंगे, पांच चेन बनाएंगे और सेम प्रोसेस से पंखुड़ी हमारी तैयार होगी। देखिए इस तरह से।
देखिए फ्रेंड, हमने यहाँ पे तीसरी पंखुड़ी, बड़ी वाली तीसरी पंखुड़ी बनानी स्टार्ट कर दी है। यहाँ से देखिए हम फिर सेम प्रोसेस से पूरा पंखुड़ी इसी तरह से बना के कंप्लीट कर लेंगे। देखिए अब इसको हम इस तरह से करते हैं। ये हमारी छोटी वाली पंखुड़ी है यह, और ये बड़ी वाली पंखुड़ी है। देखिए आई होप फ्रेंड्स कि ये हमारी डिजाइन्स पसंद आ रही होगी आपको और बताने का तरीका आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। सेम प्रोसेस से हम बड़ी वाली पंखुड़ी यहाँ तक बना के कंप्लीट करते हैं और बीच बीच में ये जो होल है इसमें हम मोती लगा देंगे। आपके पास जो भी मोती हो वो मोती आप बीच में लगा दें। उसके बाद से हमारी ये toran patti बन के तैयार हो जाएगी। और इसके नीचे का लटकन आप लोगों को देखना है तो जल्दी से कमेंट कीजिए कमेंट बॉक्स में और हमें बताइए, हम बहुत जल्द ही बना के अपलोड करने वाले हैं वो वाली डिज़ाइंस भी इसकी लटकन वाली। तो तब तक आप इंतज़ार करिए और मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं फ्रेंड्स आप लोगों के साथ फिर एक नई वीडियो में, एक नई डिज़ाइंस के साथ और एक नए तरीके से। तो तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स, आप अपना ख्याल रखिएगा।